जय हिंद, welcome to VijayPath Education Palampur. आप सभी का आज की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। आज एक बार फिर से एच पी टेट 2024 के एग्जाम के लिए साइकोलॉजी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। 2012 से 2024 तक के जितने भी एग्जाम एच पी टेट के हुए हैं उन सभी के डिफरेंट चैप्टर्स के क्वेश्चंस को हम डेली डिस्कस करते हैं। आज क्लास सेवन्थ रहेगी, सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। बाइलिंगुअल क्वेश्चन आपके लिए सारे के सारे ये रहने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, विकास शब्द डैश में निहित होता है। द वर्ड डेवलपमेंट इंप्लाइज, यानी कि विकास शब्द जो है वो किस चीज को बताता है, किस चेंज को जो है वो बताता है। ये एचपी टेट आर्ट्स फरवरी 2016 में जो आपका एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए ऑप्शन है केवल संरचनात्मक यानी कि स्ट्रक्चरल चेंज को, उसके साथ है प्रोसीजरल यानी कि प्रक्रियात्मक, उसके साथ है दोनों स्ट्रक्चरल एंड प्रोसीजरल दोनों, एंड इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, दोनों संरचनात्मक तथा प्रक्रियात्मक बदलाव यानी कि स्ट्रक्चरल एंड प्रोसीजरल चेंज दोनों के लिए जो है वो डेवलपमेंट यूज किया जाता है। क्योंकि मैंने आपको बताया है कि विकास जो है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है, यानी कि सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ चलता है, सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ जो है वो विकास चलता है। तो इसमें संरचनात्मक चेंज और जो प्रक्रियात्मक चेंज है ये दोनों जो है वो अपनी मुख्य भूमिका जो है वो इसमें निभाते हैं। इसमें स्ट्रक्चरल एंड प्रोसीजरल चेंज जो है वो दोनों अपनी मुख्य भूमिका जो है वो निभाते हैं और ये विकास में काउंट किए जाते हैं। ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास के विषय में सही स्टेटमेंट आपको बतानी है जो डेवलपमेंट से जुड़ी हुई है। पहला है कि डेवलपमेंट जो है वो सिर्फ एक डायरेक्शन होता है, एक दिशा की तरफ चलता है, वन डायमेंशन होता है, ठीक है, ये वेरिएबल होता है यानी कि परिवर्तन होना निश्चित है इसमें। Is completely planned by heredity यानी कि अनुवांशिकता, जो हमें पेरेंट्स से गुण मिलते हैं तो कंप्लीटली उसी के ऊपर डिपेंड करता है, वहीं से प्री प्लानिंग होती है इसकी। या all individual achieves development milestone at the same age and pace, यानी कि सभी व्यक्ति एक ही आयु और गति के विकास के पड़ावों को प्राप्त करते हैं। तो ये आपको बताना है क्या इसका राइट आंसर होगा। तो इसका जो सही उत्तर है, देखिए विकास जो है वो सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ चलता है, डेवलपमेंट सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ चलता है और ये वन डायरेक्शन तो कभी नहीं हो सकता, ठीक है। डेवलपमेंट जो है वो कभी भी वन डायरेक्शन या वन डायमेंशन नहीं हो सकता। उसके साथ ये सिर्फ और सिर्फ हेरिडिटी के ऊपर ही डिपेंड नहीं करता है, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। और जितने भी हैं उन सभी के लिए विकास की जो गति है या जो उनकी एज के अकॉर्डिंग जो डेवलपमेंट होती है वो हर किसी के लिए क्या होती है, अलग-अलग होती है, वो सेम नहीं होती है हर किसी के लिए। तो विकास क्या है, परिवर्तनीय है, ये चेंजेबल है, वेरिएबल है, वेरी करता है। सो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। ये आपका, अ, एच पी टेट 2018 में आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास में वृद्धि से क्या तात्पर्य है, यानी कि जो ग्रोथ होती है, ठीक है, उसका क्या मतलब है। विकास के अंदर क्या होती है, ग्रोथ होती है, डेवलपमेंट के अंदर जो है वो क्या होती है, ग्रोथ होती है, तो उसका मतलब क्या है, ठीक है। अब देखिए, जब भी हम साइकोलॉजी पढ़ते हैं आप ध्यान रखेंगे विकास और वृद्धि दोनों अलग-अलग हैं, ठीक है, डेवलपमेंट और ग्रोथ दोनों अलग-अलग चीजें हैं। तो आपको बताना है यहाँ पे ग्रोथ का मीनिंग क्या है, सिर्फ नॉलेज में बढ़ोतरी होना, इमोशन में, वजन में, या फिर साइज, थिंकिंग, अंडरस्टैंडिंग, इन सभी में, तो ये आपको बताना है। विकास में जो वृद्धि का तात्पर्य होता है, विकास का मतलब होता है ओवर ऑल राउंड, ठीक है। लेकिन जब हम ग्रोथ की बात करते हैं तो जब किसी चीज में एनहांसमेंट की जाती, चाहे हमारा आकार बढ़ता हो, ठीक है, वेट हमारा इंक्रीज होता, हमारी सोच, समझ, स्किल, ठीक है, इन सारी चीजों में जब क्या होती है, बढ़ोतरी होती है, वृद्धि होती है, तो उसी को कहा, उसी को हम क्या कहते हैं, वृद्धि कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। और ये जो स्टेटमेंट है ये फ्रैंक के द्वारा दी गई थी, आप इसको नोट कर सकते हैं। ये फ्रैंक के द्वारा एक स्टेटमेंट भी दी गई है। उसने ये कहा था कि विकास में वृद्धि का तात्पर्य है आकार, सोच, समझ या कौशल में वृद्धि होना। तो ये चीज जो है वो आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने महीने की परिपक्वता में बच्चा पहला कदम चलने लगता है। देखिए एचपी टेट 2016 का क्वेश्चन है, बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, मिक्स क्वेश्चन है आपके, ये आपके ऑलमोस्ट चैप्टर वाइज चैप्टर जो है वो क्वेश्चन जो है वो चले हुए हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर के मिक्स क्वेश्चन आपके पास रहेंगे। ये 2016 का क्वेश्चन है एचपी टेट का। इसमें आपसे पूछा गया है कि कितने महीने में बच्चा जो है वो पहला कदम जो है वो चलना शुरू कर देता है, ठीक है। उसको थोड़ी सी मेच्योरिटी आ जाती है, परिपक्वता उसके अंदर आ जाती है, उसमें वो अपना पहला स्टेप जो है वो चलना शुरू करता है। 5 से 6 महीने, 10 से 12, 4 से 5 महीने, या फिर जन्म से, अ, 2 महीने तक। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में 0 से 2 आएगा, 0 से 2 महीने। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो है ऑप्शन नंबर बी, 10 से <clears throat> 12। 10 से 12 महीने का जो बच्चा है वो अपना पहला कदम चलना जो है वो शुरू कर देता है। 9 महीने में बच्चा चलना शुरू करता है, 9 महीने में बच्चा स्टार्टिंग करता है, लेकिन उसको स्टेबल होते होते जो है लगभग 12 या 14 महीने जो है वो लग जाते हैं, और उसके बाद वो बिना किसी सहारे से जो है वो चलना शुरू कर देता है। तो अपनी मेच्योरिटी के अकॉर्डिंग अगर एक एवरेज एज लेके हम चलें, जैसे मैंने आपको बताया 9 महीने का बच्चा जो है वो चलना शुरू कर देता है, और ये आप 15 महीने तक लेके चल सकते हैं कि बच्चा 9 से 15 महीने तक किसी के, अ, किसी के सहारे जो है वो चलता है। उसके बाद जब बच्चा डेढ़ साल का हो जाता है तो वो बिना किसी सहारे से चलना शुरू कर देता है। तो यहाँ पे नौ और आठ का कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप एक एवरेज की फॉर्म में जो है वो दस से बारह जो है वो इसमें मोस्ट प्रोबेबली प्रेफर कर सकते हैं। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास प्रक्रिया को प्रभावित करने वाली प्रमुख ग्रंथि कौन सी है? The main gland that influence the developmental process. ये आपका एचपी टेट आर्ट्स 2021 का क्वेश्चन है। ये आपके जितने भी क्वेश्चन हैं ये आपके HP TET arts, medical, non medical, JBT, जो भी हिमाचल के टेट के एग्जाम हैं उन सभी में ये क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। सिर्फ हम उन्हीं क्वेश्चंस को यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपके पास रहेगा वो है ऑप्शन नंबर ए, पीयूष ग्रंथि। ये जो है वो एक मुख्य ग्रंथि है जो विकास प्रक्रिया को प्रभावित करने वाली एक मुख्य ग्रंथियों में से मानी जाती है, जिसका नाम है पीयूष ग्रंथि या फिर आप बोल सकते हो पिट्यूटरी ग्लैंड। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपसे काफी बार जो है वो डिफरेंट आपके एग्जाम में जो है वो पूछा गया है। बिहार टेट में 2011 में पूछा गया था, दिल्ली पीआरटी एग्जाम में 2019 में, उसके बाद यूपी टेट में 2019 में, सी टेट में 2011, डिफरेंट एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसके साथ साथ एचपी टेट 2011 में भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है और आपको ये क्वेश्चन पेड क्लासेस में करवाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, विकासात्मक कार्य किसने प्रचलित किया था? तो डेवलपमेंटल वर्क जो है वो किसके द्वारा काफी उसका योगदान रहा था कि काफी ज्यादा उसमें जो है वो उसने पार्टिसिपेशन जो थी वो की थी। ये आपका नवंबर 2019 का क्वेश्चन रहेगा एचपी टेट का। ऑप्शन है गेसेल, हैविंग हर्स्ट, हरलोक या फिर पैवलोक ने। तो डेवलपमेंट के ऊपर जो है वो सबसे ज्यादा जो कार्य किया था वो किया था हैविंग हर्स्ट ने। ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। और हैविंग हर्स्ट ने जीवन के जो है वो छह चरण बताए थे। आप ध्यान रखेंगे, सारी चीजें आपको नोट डाउन करनी है। हैविंग हर्स्ट ने लाइफ लाइफ सर्कल के जो है, लाइफ साइकिल के टोटल जो है वो छह स्टेप बताए थे। ये छह स्टेप मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। छह स्टेप कौन कौन से थे। जो पहला स्टेप था वो था जन्म से लेके, जन्म से लेके था पांच साल तक, ठीक है। और उसको आप क्या कहते हैं, शैशवावस्था कहते हैं, इन्फेंसी एज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है दूसरे नंबर पे जब बच्चा छह से लेके जो है वो बारह साल तक का हो जाता है, उसको मध्य बाल्य अवस्था कहते हैं, बाल्य अवस्था कहते हैं उसको, ठीक है। आप ध्यान रखेंगे बाल्य अवस्था। उसके बाद तीसरे नंबर पे जब बच्चा आता है तो तेरह से लेके अठारह साल, तेरह से लेके अठारह साल इसको कहा जाता है किशोर अवस्था। ये सारी चीजें आप नोट कर लीजिएगा, इसको कहा जाता है किशोर अवस्था। फिर फोर्थ स्टेज जो बताई थी वो बताई थी उन्नीस से लेके तीस साल तक, इसको कहा था वयस्कता, यानी कि जब एडल्टहुड बच्चे के अंदर आ जाता है, ठीक है, वयस्कता उसको हम कहते हैं। पाँचवें नंबर पे बताया था तीस से लेके साठ साल की एज, इसको कहा जाता है मध्य युग, मध्य युग कहा जाता है, यानी कि मिड की जो एज होती है हमारी, मध्य युग इसको कहते हैं। और लास्ट में जो है वो है आपका मेच्योरिटी, ठीक है, आफ्टर मेच्योरिटी इसको कहते हैं, ठीक है, सिक्सटी से बाद की एज जो हमारी रहती है वो आफ्टर मेच्योरिटी की रहती है, यानी कि जिसमें हमने सब कुछ हासिल कर लिया होता है, अब अपने जीवन को जो है वो एक प्रॉपर ढंग से जो है वो जीने की हम कोशिश करते हैं। तो ये छह स्टेप जो हैं वो दिए थे हैविंग हस्ट के द्वारा। ये छह के छह स्टेप जो हैं वो आपको पता होने चाहिए। ये आपका नवंबर 2019 का ये क्वेश्चन था। इसी तरीके के यूनिक क्वेश्चन जो है वो आपके अब एग्जाम में जो है वो पूछे जाते हैं। सबसे पहला जो मैंने आपको बताया, जन्म से लेके पाँच साल तक उसको इन्फेंसी एज कहा जाता है, फिर छः से बारह साल उसको चाइल्डहुड कहते हैं, फिर आपका तेरह से अठारह साल वो आपका एडोलेसेंस पीरियड आता है, फिर आपका उन्नीस से तीस साल जो है, उन्नीस से तीस साल बच्चा एडल्टहुड की स्टेज में आ जाता है, फिर आपका जो है वो तीस से साठ साल मिडल एज हम इसको बोलते हैं, और जो साठ साल से ज़्यादा है वो आपका लेटर मेच्योरिटी के केस में काउंट किया जाता है। तो ये छह स्टेप जो थे वो हैविंग हस्ट के द्वारा दिए गए थे। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। अगला क्वेश्चन है, पैदा होने से पहले का विकास मुख्य तौर पर किसमें बांटा जाता है? पैदा होने से पहले का जो विकास है, अभी बच्चा जो है वो पैदा नहीं हुआ है, ठीक है, अभी उसकी डेवलपमेंट जो है वो स्टार्ट हो गई है, लेकिन अभी बच्चा जो है वो अपनी माता के पेट में है, तो उसमें डेवलपमेंट जो बच्चे की हो रही है वो किसके अकॉर्डिंग हो रही है, कौन सी स्टेज के अकॉर्डिंग हो रही है। आपका लेटेस्ट क्वेश्चन है जून दो हज़ार इक्कीस का, ये आपके जेबीटी के एग्जाम का क्वेश्चन है। तो इसमें इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो ऑल ऑफ दीज रहेगा, क्योंकि जब बच्चा अभी पैदा नहीं हुआ है तो वो क्या है, एक भ्रूण है, ठीक है, उसकी अवस्था क्या है, एक भ्रूण अवस्था है, वो एक भ्रूणीय अवस्था में काउंट किया जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ क्या वो एक बैक्टीरिया भी है, ठीक है, एक जीवाणु की फॉर्म में भी उसको हम समझ सकते हैं। तो all of these option D जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। लेकिन जैसे बच्चा अगर पैदा हो गया तो वो भ्रूण से क्या हो जाएगा, वो बच्चा जो है वो एक चाइल्ड के केस में आ जाएगा, ठीक है, वो एक बच्चा शिशु के उसमें जो है वो काउंट किया जाएगा। लेकिन जो पैदा होने से पहले की स्टेज है वो उसकी भ्रूण अवस्था ही रहती है, भ्रूणीय अवस्था भी आप बोलते हो, जीवाणु भी बोलते हो, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो वर्ष की समाप्ति पर एक शिशु का शब्द ज्ञान होता है। ये जब हमने लैंग्वेज का क्वेश्चन किया था, सॉरी चैप्टर किया था, तब मैंने आपको बताया था दो वर्ष की समाप्ति पर एक वर्ष एक शिशु का शब्द ज्ञान कितना होता है। At the end of two years a child vocabulary, तो कितना बच्चा जो है वो सीख जाता है। देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आपको डिफरेंट बुक्स में अलग-अलग इसका आंसर जो है वो मिलेगा, ठीक है। किसी में इसका आंसर जो है वो आपका 140 होगा, किसी में आपका आंसर जो है वो 120 होगा, ठीक है, जो नियर अबाउट 100 है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी 150। लेकिन जब भी आपकी आंसर की के अकॉर्डिंग चेक किया जाता तो आप ध्यान रखेंगे जो आपकी एनसीईआरटी बुक जो इसको फॉलो करती है उसी को राइट आंसर माना जाता है। सो ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पे इसका 150 शब्द ये राइट आंसर रहेगा। दो वर्ष के समाप्ति पर एक बच्चे का ज्ञान जो है वो डेढ़ सौ शब्द का होता है, लेकिन दो वर्ष की आयु तक का बच्चा जो है वो लगभग आप ऐसा मान सकते हो कि ढाई सौ शब्द जो है वो सीख जाता है। दो साल का बच्चा ढाई सौ शब्द जो है वो सीख जाता है, ठीक है, क्योंकि वो एक शब्द के ज्यादातर अर्थ जो है वो बनाना शुरू कर देता है, ठीक है। तो उसमें हम जो यहाँ पे आंसर प्रेफर कर रहे हैं वो आपके एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग आंसर को प्रेफर किया जा रहा है, तो इसीलिए मैंने बताया था इसमें कंफ्लिक्ट रहता है, डिफरेंट बुक्स में अलग-अलग आंसर आपके हो सकते हैं, लेकिन हम प्रेफर करेंगे इसको एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। ये आपका right answer option number C यहाँ पे रहेगा। ये आपका एचपी टेट 2013 का आपके लिए क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक को किस आयु तक शिशु कहा जाता है? यानी कि जो बच्चा है उसको किस एज तक हम इन्फेंट कहते हैं, उसको शिशु कहते हैं। मैंने आपको स्टेजेस बताई थी, ठीक है, कि कौन से बच्चे को हमने शिशु कहना है, कौन से बच्चे को एडल्टहुड, चाइल्डहुड, ठीक है, इन्फेंसी, ये सारी स्टेजेस आपको करवाई गई हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जो है वो पता होनी चाहिए। सो, यहाँ पे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो आपको यहाँ पे बताना है कि क्या इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा। एक बार आप क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से आप देखिए क्या इसका राइट आंसर रहेगा। तो बालक जो है वो किस आयु तक उसे शिशु कहा जाता है, ठीक है, कौन सी एज तक जो है वो उसे हम इन्फेंट कहते हैं। तो जब बच्चा जन्म से तीन साल तक के बीच में होता है, ठीक है, जन्म से तीन साल तक के बीच में होता है तो हम उसको क्या कहते हैं, शिशु कहते हैं, ठीक है। और ये जो चीज़ कही थी, ठीक है, ये जो चीज़ यहाँ पे कही थी ये गुड एनफ के द्वारा कही गई थी। इसकी स्टेटमेंट भी मैंने आपको पेड क्लासेस में करवाई है कि उसमें गुडएनफ के द्वारा कहा गया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट और ये, व्यक्ति का जितना भी मानसिक विकास होता है उसका आधा तीन वर्ष की आयु तक हो जाता है, यानी कि उसकी जो मेंटल डेवलपमेंट होनी होती है एक बच्चे की, लगभग उससे आधी डेवलपमेंट जो है उसकी वो तीन साल तक के अंदर अंदर जो है वो हो जाती है, गुडएनफ के द्वारा कहा गया था। तो बच्चे को जन्म से लेके तीन साल तक जो है वो शिशु कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। एचपी टेट आर्ट्स नवंबर 2019 का आपके लिए ये क्वेश्चन रहेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आपके लिए क्वेश्चन रहने वाला है। थोड़ी सी इंपॉर्टेंट जानकारी हम एक बार फिर से इसमें डिस्कस करेंगे। एक चीज आप ध्यान देंगे कि जैसे एक क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, नर्सरी कक्षा में शुरुआत करने के लिए जो सबसे अच्छी विषय वस्तु मानी जाती है वो कौन सी है। तो देखिए नर्सरी कक्षा में जब बच्चे को डालना है तो हम उसको कहाँ पे डाल रहे हैं, हम उसको स्कूल में डाल रहे हैं, लेकिन उसकी जो शुरुआत है, जो सबसे अच्छी शुरुआत उसकी होगी वो होगी उसके अपने परिवार से। ठीक है, ध्यान देंगे, नर्सरी कक्षा की शुरुआत करने के लिए जो सबसे बेस्ट मेथड है, सबसे बढ़िया जो विषय वस्तु मानी जाती है वो उसका परिवार माना जाता है, ना कि उसका विद्यालय माना जाता है। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और एक चीज़ और है, जब भी बच्चा पैदा होता है तो उसके, उसका जो दिमाग है वो बिल्कुल क्या होता है, खाली होता है। ठीक है, उसका दिमाग क्या होता है, बिल्कुल खाली होता है। जब बच्चा पैदा होता है उसको हम शिशु बोलते हैं तीन साल तक, तो उसका दिमाग जो है वो क्या होता है, खाली होता है। तो एक साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने बच्चों के दिमाग को, यानी कि शिशुओं के दिमाग को, जो बच्चा अभी तीन साल तक का है उसके दिमाग को खाली स्लेट कहा था। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, हरियाणा टेट में 2020 में, यूपी टेट 2019 में, बिहार टेट 2011 में, उसके बाद उत्तराखंड टेट 2021 में पूछा गया, एमपी टेट 2019 में पूछा गया, उसके बाद यूके टेट 2018 में, झारखंड 2016 में, झारखंड 2012 में, और उसके साथ सी टेट 2021 और 22 में। ये क्वेश्चन लगातार आपसे पूछा गया है कि किस साइकोलॉजिस्ट ने कहा था कि शिशुओं के मस्तिष्क को खाली स्लेट भी माना जा सकता है। तो खाली स्लेट जो शब्द है ये कहा था जॉन लॉक ने, ध्यान रखेंगे जॉन लॉक ने ये चीज जो है वो कही थी। जॉन लॉक एक साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने ये चीज जो थी वो कही थी कि बच्चों के दिमाग को जो है वो हम खाली स्लेट जो है वो कह सकते हैं। देखिए अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये चीज़ थोड़ी सी एक गलत भी है, ठीक है, क्योंकि हम किसी को भी एक बिना उसको जजमेंट किए खाली स्लेट नहीं बोल सकते, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमें सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से समझना है, तो ये चीज़ जो है वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी। एक क्वेश्चन और मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, नवजात शिशु का भार कितना होता है, ये भी कई बार पूछा जाता है। जो नवजात शिशु, शिशु होता है जिसका जो है वो जन्म अभी हाल ही में हुआ, तो उसका जो भार है देखिए वेरी करता है, लेकिन एक एवरेज की फॉर्म में, ठीक है, एक एवरेज की फॉर्म में उसका जो भार है वो माना जाता है सेवन पाउंड।
ठीक है, सेवन पाउंड उसका भार माना जाता है। ये आपका अप्रोक्सीमेटली 3.1 केजी के अराउंड आता है, 3.1 केजी। तो अप्रोक्सीमेटली आंसर जो है वो वहां पे अगर आपके पास क्वेश्चन पूछा जाता तो आप उसके अकॉर्डिंग इसको चेक कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, पूर्व प्राथमिक शिक्षा ग्रहण करने के लिए उपयुक्त आयु कितनी है? ये क्वेश्चन मैंने आपको पेड क्लासेस में भी करवाया है। ये आपका एचपी टेट आर्ट्स 2013 का आपके लिए क्वेश्चन रहेगा। जो अप्रोप्रिएट एज होती है प्री प्राइमरी Education के लिए, ठीक है, वो कितनी होती है? प्री प्राइमरी Education का मतलब होता है स्कूल से पहले। तो स्कूल से पहले बच्चा स्कूल कब जाता है? पाँच या छह साल की एज में। तो उससे पहले की जो एज है दो से छह साल, वो इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर रहेगा। इसमें जो बच्चा है जैसे आंगनबाड़ी में जाता है, नर्सरी स्कूल है, प्री स्कूल है, ठीक है, केजी वाले जो स्कूल है, किडर गार्डन जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, उनको जो है वो पूर्व प्राथमिक नाम से कहा जाता है। प्री प्राइमरी Education हम उसी को कहते हैं। ठीक है, तो ये शिक्षा दो से छह साल के बच्चों को दी जाती है। सो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। ये क्वेश्चन आपका 2013 का क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है एचपी टेट आर्ट्स दिसंबर 2014 में क्वेश्चन पूछा गया था, 2014 में, सॉरी 2014 में। शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, most important. Who has called infancy as the ideal period of learning? Who has called infancy as the ideal period of learning? यानी कि जो शैशवावस्था होती है, जो इन्फेंसी एज है बच्चे की, उसमें जब बच्चा सीखता है तो उसको हमने आइडियल पीरियड कहा था, आदर्श काल कहा था। तो ये किसने कहा था? रूसो ने, स्टेनली हॉल ने, स्टेंग ने या फिर वैलेंटाइन ने? सो, इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो है option number D. Option number D है वैलेंटाइन। ये क्वेश्चन आपको पेड क्लासेस में काफी बार कराया गया है, जब हमने लर्निंग का कॉन्सेप्ट पढ़ा था या जब हम बच्चे की स्टेजेस को डिस्कस कर रहे थे, चाइल्डहुड, इन्फेंसी या फिर उसका एडल्टहुड, ठीक है, ऐसी स्टेजेस जब हमने कवर की थी तो ये स्टेटमेंट मैंने आपको कराई थी। ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। ये चीज जो है वो आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। अच्छा, एक चीज और मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, एक रूसो की भी काफी फेमस स्टेटमेंट है, उसने कहा था बच्चों के हाथ, पैर और नेत्र उसके जो हैं वो प्राथमिक शिक्षक होते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार आपसे पूछा जा सकता है। रूसो ने क्या कहा था कि बच्चों के हाथ, उसके पैर और उसकी आईज जो हैं, ठीक है, उसकी जो आंखें हैं, ये बच्चे के प्राथमिक शिक्षक होते हैं, यानी कि प्राइमरी टीचर होते हैं ये बच्चे के।
प्राइमरी टीचर, जिसमें बच्चा जो है वो जिनसे सबसे पहले सीखता है, तो किससे सीखता है? अपने हाथ, पैर और आंखों से। ये कॉन्सेप्ट कहा था रूसो ने। तो ये चीज भी आप यहाँ पे नोट कर लें। स्टेटमेंट में आपको एक बार रिपीट कर देता हूं क्या कहा था। बालक के हाथ, पैर और नेत्र उसके प्रारंभिक शिक्षक होते हैं। ये स्टेटमेंट थी रूसो की। आप इसको इंग्लिश में भी लिख सकते हैं कि the primary teacher of the child is hand, feet and eyes. ठीक है, ये स्टेटमेंट कही थी रूसो ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर बाल्य अवस्था को किस नाम से भी जाना जाता है? 2018 का क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। लेट चाइल्डहुड को किस नाम से हम जानते हैं? लेट चाइल्डहुड को किस नाम से भी जाना जाता है? गैंगेज के नाम से, जिसको गिरोह अवस्था कहते हैं। उसके बाद जिज्ञासाओं की उम्र, मनोविकासात्मक अवस्था या स्वतः प्रवर्तनावस्था किसको कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा लेट चाइल्डहुड। लेट चाइल्डहुड का मतलब क्या होता है? लेट चाइल्डहुड मैं आपको पहले बता देता हूं कि लेट चाइल्डहुड एक्चुअल में होता क्या है। ठीक है, जैसे कि जब बच्चा सामाजिक विकास में अपनी शुरुआत करता है, सोसाइटी में रहना स्टार्ट करता है, ठीक है, सोशल तरीके से। जैसे बच्चा जब पाँच साल का है तो वो अपने पेरेंट्स के साथ, अपने टीचर के साथ रहना पसंद करता है, लेकिन जैसे जैसे वो धीरे धीरे सोसाइटी में घुलना मिलना स्टार्ट करता है तो नौ से लेके नौ से लेके बारह साल की जो बच्चे की एज आती है उसमें वो ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ रहना पसंद करता है। ठीक है, उसको हम कहते हैं उत्तर बाल्य अवस्था, लेट चाइल्डहुड। ठीक है, इसमें बचपन से, ये तो है तो बचपन ही, क्योंकि नौ से बारह साल के बच्चे की जो एज है वो भी क्या होती है, बचपन ही होती है, लेकिन उस अवस्था को गिरोह अवस्था कहा जाता है, गैंग एज कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे बच्चा अपने माता-पिता के साए से बाहर निकलकर अपने जो दोस्त हैं, ठीक है, उसकी जो गैंग है, उसके जो साथी हैं, उनकी संगत को, ठीक है, वो क्या करता है, पसंद करता है, तो उसको कहा जाता है गिरोह अवस्था। तो लेट चाइल्डहुड का मतलब क्या है, गैंग एज है, जहां पे बच्चा नौ से बारह साल की आयु तक का होता है और इसमें वो जो है वो बच्चा अपने दोस्तों के साथ रहना पसंद करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलौनों की आयु कौन सी अवस्था को कहा जाता है? खिलौनों की आयु जो है वो किस अवस्था को कहा जाता है, ये आपसे पूछा गया है। खिलौनों की आयु किस अवस्था को कहते हैं, यानी कि जो टॉय एज होती है वो कौन सी स्टेज को कहा जाता है? अर्ली चाइल्डहुड को, लेट चाइल्डहुड को, इन्फेंसी को, या फिर ऑल ऑफ दीज को। ठीक है, तो देखिए जब भी क्वेश्चन आपको इस, इस तरीके का आता है, कई बार पूछा जाता है तूफानी अवस्था कौन सी होती है, टॉय एज कौन सी होती है, आरंभिक बाल्यकाल कौन सा होता है, ठीक है, तो वहां पे ध्यान रखेंगे ऑल ऑफ दीज का कभी भी आपका ऑप्शन जो है वो सही नहीं होगा।
आप इस चीज का ध्यान रखेंगे क्योंकि सभी स्टेजेस जो हैं वो क्या हैं, अलग-अलग हैं, ठीक है। किसी में दो से छह साल, दो से फिर किसी में छह से दस साल, फिर दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, सभी में अलग-अलग हैं। तो टॉय एज जहां पे बच्चा जो है वो क्या करता है, चीजों के साथ खेलता है, तो वो जो एज होती है उसकी वो होती है दो से लेके छह साल। और दो से छह साल की अवस्था को क्या कहा जाता है, पूर्व बाल्य अवस्था कहा जाता है, अर्ली चाइल्डहुड हम उसको कहते हैं, early childhood. So option number A जो है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। पूर्व बाल्य अवस्था जो होती है वो दो से छह साल के बच्चे में होती है। ये आपका नवंबर दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अवस्था में शारीरिक, मानसिक और व्यक्तित्व का मूलभूत विकास होता है? यानी ऐसी की ऐसी कौन सी अवस्था है जिसमें बच्चे की फिजिकल, मेंटल और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जो है वो होना स्टार्ट हो जाती है, ये आपको बताना है। ठीक है, ऐसी कौन सी अवस्था है जहां पे बच्चे का मेंटल, फिजिकल और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जो है वो स्टार्ट हो जाती है। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो है चाइल्डहुड, यानी कि बाल्यकाल। बाल्यकाल का जो बच्चा है उसके अंदर शारीरिक तौर से, मानसिक तौर से, व्यक्तित्व तौर से उसका विकास होना जो है वो शुरू हो जाता है। और ये जो एज होती है वो छः से लेके बारह साल तक की एज में बच्चा जो है वो मध्य बाल्यकाल में आता है, यानी कि चाइल्डहुड स्टेज में आता है। इस चीज़ को आप नोट कर लीजिएगा और ये आप ध्यान रखेंगे। मध्य बाल्य अवस्था जो मिडल चाइल्डहुड होता है, ये सी टेट का आपका क्वेश्चन है दो हज़ार बाईस का। इसको मील का पत्थर भी कहा जाता है, मील का पत्थर। मील का पत्थर जो है वो मिडल चाइल्डहुड को कहते हैं, मिडल चाइल्डहुड मध्य बाल्य अवस्था को। ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सी टेट दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लज्जा व गर्व का भाव किस दशा में विकसित होता है? यानी ऐसी कौन सी स्टेज है जब बच्चे के अंदर जो है वो शेमलेस वो फील करता है या फिर खुद को गर्व महसूस करता है, प्राइड, ठीक है, वो फील करता है। तो ऐसी कौन सी अवस्था है ये आपको बतानी है। ये आपका एचपी टेट दो हज़ार तेरह का क्वेश्चन है। इसके साथ ही आपका झारखंड टेट दो हज़ार सोलह में पूछा गया था, सी टेट दो हज़ार नौ में, उसके बाद आपका ये क्वेश्चन था हरियाणा टेट दो हज़ार सतारह में। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था, लज्जा और गर्व का भाव किस दशा में विकसित होता है, ऐसी ऐसी कौन सी स्टेज है जब बच्चे के अंदर जो है वो शेम और प्राइड की फीलिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है। इन्फेंसी तो देखिए इन्फेंसी तो होगा नहीं क्योंकि बच्चा यहाँ पे छोटा होता है, ठीक है। बच्चा जो सीखता है, जैसे अभी हमने क्या पढ़ा कि जब बच्चे के अंदर मानसिक, शारीरिक और व्यक्तित्व तरीके से जब विकास हो रहा है, यानी कि खुद को समझ पा रहा है कि मैं फिजिकल तरीके से कितना स्ट्रोंग हूँ, मेंटली कितना स्ट्रोंग हूँ, पर्सनैलिटी कितना है, यानी मेंटल तरीके से भी सोच पा रहा है। तो मेंटल तरीके से सोचना मतलब खुद को फील कर पा रहा है कि मैं शेम फील कर रहा हूँ या फिर प्राइड फील कर रहा हूँ। तो ये अवस्था कौन सी आती है, इसकी बाल्य अवस्था आती है, चाइल्डहुड एज जो है वो हम इसको कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक लंबे समय तक रोने पर भी पिता द्वारा खिलौना ना देने का परिणाम क्या होता है। ठीक है, जैसे कि कोई बच्चा है लंबे समय तक रो रहा है, ठीक है, किस चीज के लिए रो रहा है, खिलौने के लिए रो रहा है। अब उसके जो पिता हैं वो खिलौना उसको नहीं दे रहे हैं, ठीक है, तो वो उसका रिजल्ट क्या होगा, ठीक है, मतलब क्या उसका रीजन जो है वो रहा, प्रतिगमन, रिग्रेशन जिसको बोलते हैं, सामान्यीकरण, जनरलाइजेशन, विलोपन, ठीक है, या फिर विभेदीकरण। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया है, आप दोनों को समझ सकते हैं क्या इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। तो आपको यहाँ पे बताना है कि अगर लंबे समय तक अगर कोई बच्चा रो रहा है और उसके पिता जो है फिर भी उसको खिलौना नहीं दे रहे हैं, तो कौन सी सिचुएशन जो है वो वहां पे बनती है, प्रतिगमन की, सामान्यीकरण की, विलोपन की या फिर विभेदीकरण की। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो ऑप्शन नंबर ए है, प्रतिगमन। एचपी टेट 2018 का ये क्वेश्चन है। जब भी बच्चा लंबे समय तक रोता है तो खिलौना ना देने का परिणाम जो होता है वो रिग्रेशन होता है, प्रतिगमन होता है। ठीक है, इसमें इसका मतलब होता है ये कोलमैन के द्वारा कहा गया था, ठीक है, ईगो को बनाए रखने के लिए, ठीक है, कि अगर कोई एक जिद कर रहा है तो दूसरा व्यक्ति भी क्या करेगा, जिद करेगा। ठीक है, अब बच्चा क्या कर रहा है, जिद कर रहा है कि मेरे को खिलौना चाहिए। अब उसके, उसके पापा भी क्या कर रहे हैं, जिद कर रहे हैं कि मैं खिलौना नहीं दूंगा, तेरे को जितना रोना है तू रो ले। ठीक है, तो जब दोनों तरफ से वो ईगो वाला कॉन्सेप्ट आता है तो कोलमैन ने कहा था उसको रिग्रेशन कहा जाता है, प्रतिगमन कहा जाता है। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक किस अवस्था में हंसता कम है और मुस्कुराता ज्यादा है, जिसका अर्थ है अपने संवेगों को नियंत्रित करना सीख जाता है। यानी कि आपको बताना है ऐसी कौन सी स्टेज है जहां पे बच्चा हंसता कम है, उसकी जो लाफिंग सेंस है वो थोड़ी सी कम है, लेकिन स्माइल ज़्यादा करता है वो। तो वो कौन सी स्टेज होती है और उस स्टेज में बच्चा क्या है, इन संवेगों को, इन इमोशंस को कंट्रोल करना सीख जाता है कि कहाँ पे उसको हंसना है, कहाँ पे सिर्फ उसको स्माइल करना है। चाइल्डहुड है या अर्ली चाइल्डहुड या लेट चाइल्डहुड या फिर एडोलेसेंस। तो ये आपका एच पी टेट 8 सितंबर 2017 का जो एग्जाम था वहां पे ये पूछा गया था। सो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे आपके पास जो रहेगा वो है option number C, late childhood, यानी कि उत्तर बाल्यकाल। उत्तर बाल्यकाल में क्या होता है, बच्चा इमोशंस को सीख जाता है, ठीक है, इमोशन सीख जाता है कि किसी के साथ लव कब करना है, डर कब होगा, खुशी कब होगी, ईर्ष्या कब करेगा, क्रोध कब करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है वो 9 से लेके 12 साल की आयु में बच्चा सीख जाता है, उसी को हम लेट चाइल्डहुड जो है वो कहते हैं। और एक चीज आप ध्यान रखेंगे, इसी लेट चाइल्डहुड का हमने अभी क्वेश्चन पढ़ा था, इस एज में बच्चा जो है वो अपने दोस्तों के साथ रहना जो है वो पसंद करता है, यानी कि जो उसकी मित्र मंडली होती है वहां पे ये रहना जो है वो पसंद करता है। ये चीज आप ध्यान रखेंगे, जिसको हमने उत्तर बाल्यकाल को गिरोह अवस्था के नाम से भी जाना था। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसी से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे पूछे आपसे गए हैं। जैसे अभी लज्जा और गर्व का क्वेश्चन हमने पढ़ा कि शेम और प्राइड का जो, अ, फिनोमिना है वो भी बाल्य अवस्था में ही बच्चे के अंदर आता है, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किशोर अवस्था, ये जिसको, अ, एडोलेसेंस, ठीक है, हम कहते हैं, और टीन जो एज होती है वो किसके किसके बीच में होती है, ठीक है। किशोर अवस्था और टीन एज हम जिसको कहते हैं वो किस उम्र के बीच में होती है, ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो ऑप्शन नंबर बी है, 13 से लेके 18 साल। ये एच पी टेट 8 नवंबर 2019 में पूछा गया था। ये जब भी आपको एजेस का, एजेस का कॉन्सेप्ट कराया था, किशोर अवस्था, हम्म, फिर आपको कराया था बचपन, उसके बाद था शैशवावस्था, प्रारंभिक बचपन, ठीक है, चाइल्डहुड, प्रौढ़ अवस्था, शैशवावस्था, बाल्य अवस्था, तो ये सभी की एज जो है तब मैंने आपको ये सारी की सारी चीजें कराई थी। वहीं से ये क्वेश्चन आपके लिए बना है। एच पी टेट 2019 का क्वेश्चन है, most important, option B is the right answer. Next question है, ऊंची भावुकता, उत्साह और अवसाद की अवधि भावनाओं के निर्माण और मनोदशाओं के रूप में जाना जाता है। ऊंची भावुकता, उत्साह और अवसाद की अवधि भावनाओं के निर्माण और मना और मनोदशाओं के रूप में जानी जाती है। तो आपको बताना है वो कौन सी स्टेज होती है, बुढ़ापा होता है, प्रारंभिक बाल्यावस्था होती है, शैशवावस्था है या फिर किशोर अवस्था है। ये आपका एचपी टेट 2019 में आपके लिए क्वेश्चन पूछा गया था। किस अवस्था में ऊंची भावुकता, उत्साह और अवसाद की अवधि जो है वो होती है, यानी कि जिसमें बच्चा जो है वो इमोशनली भी स्ट्रोंग होता है, ठीक है, उत्साह भी बच्चे के अंदर आता है, अवसाद डिप्रेशन भी बच्चे के अंदर क्रिएट हो जाता है। तो इसका जो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा वो है आपका किशोर अवस्था, ऑप्शन नंबर डी एडोलेसेंस। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप एक चीज और ध्यान रखेंगे, किशोर अवस्था को जीवन की सबसे कठिन काल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। किशोर अवस्था को सबसे कठिन काल भी कहा जाता है। जीवन का सबसे कठिन काल जो है वो किसको कहा जाता है? किशोर अवस्था को कहते हैं। इसको किशोर अवस्था को जो है आप ध्यान रखेंगे बसंत काल भी कहते हैं। बसंत काल जो है वो भी किसको कहा जाता है? किशोर अवस्था को ही कहा जाता है। बसंत काल, बसंत काल जो है वो भी किशोर अवस्था को कहते हैं। और जीवन का जो सबसे कठिन काल होता है वो भी किशोर अवस्था को ही कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, option D is the right answer. Next question है, सभी किशोर डैश का अनुभव कर सकते हैं, यानी कि जितने भी टीनेजर हैं वो किसका एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ऑप्शन है पहला, बचपन में किए गए अपराधों के प्रति डर का भाव, यानी कि उनको जो भी उन्होंने क्राइम किए हैं तो उनके अंदर वो डर जो है वो होना चाहिए। उसका आत्मसिद्धि का भाव, यानी कि खुद को समझना, ठीक है, सेल्फ रियलाइजेंस भी हम जिसको कहते हैं, जीवन के बारे में प्रति तृप्ति करना, कि अपनी लाइफ के बारे में जानना, या फिर एंजाइटी या खुद के साथ जो है वो कंसर्न करना, ठीक है। तो कौन सा इसका जो है वो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा कि सभी टीनेज जो है वो उस चीज़ का एक्सपीरियंस कर सकते हैं। एचपी टेट जून 2019 में ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था। इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो है आपका option number D. Option D जो है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर रहेगा। Anxiety and concern with self, इन सभी चीजों का, ठीक है, एंजाइटी और खुद को समझना, खुद को स्वीकार करना कि क्या मैं सही कर रहा हूँ, गलत कर रहा हूँ, तो इन चीज़ों का वो एक्सपीरियंस वहाँ पे समझ सकते हैं, एक्सपीरियंस ले सकते हैं। कौन सी एज में? टीन एज में। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडोलोसेंस एक यूनानी शब्द है। ये क्वेश्चन भी आपको कराया गया है, जो एडोलोस्केयर से बना है, जिसका मतलब क्या होता है आपको बताना है। यानी कि जो किशोर अवस्था है वो कहाँ से लिया गया है? यूनानी, एक ग्रीक वर्ड है और एडोलोस्केयर से बना ये। ग्रीक लैंग्वेज में एक एडोलोस्केयर एक शब्द है, वहां से ये लिया है और एडोलोसेंस हमने शब्द बनाया है, किशोर अवस्था हमने जिसको कहा, ठीक है। तो आपको ये बताना है, आपको ये बताना है कि ये इसका सही मतलब क्या होता है। इसका मतलब है कि परिपक्व विकास, मैच्योर ग्रोथ, शरीर के लंबाई में वृद्धि होना, शरीर के भार में वृद्धि होना, या इनमें से कोई नहीं। तो किशोर अवस्था का मतलब होता है जब हम मैच्योर, मैच्योर तरीके से अपनी ग्रोथ कर पाते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। बाकी ऑप्शन तो डायरेक्ट ही निग्लेक्ट हो जा रहे हैं, ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर है। यानी कि आप इसका एक मीनिंग ध्यान में रख सकते हैं, परिपक्वता की तरफ बढ़ना, ये किशोर अवस्था का मीनिंग होता है, परिपक्वता की तरफ बढ़ना, यानी कि मेच्योरिटी की तरफ जो है वो अपना विकास करना, ठीक है। ये आपका एचपी टेट आर्ट्स फरवरी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहचान निर्माण किया जाता है, जो आइडेंटिटी है वो कैसे बनाई जाती, कैसे उसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है, कौन सी स्टेज में आइडेंटिटी जो है वो बनाई जाती है। तो ऑप्शन दिए गए हैं आपके पास, ये एचपी टेट 2021 का आपके लिए क्वेश्चन रहेगा। शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोर अवस्था में या फिर वयस्क अवस्था में, ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, किशोर अवस्था में बच्चा जो है वो अपनी आइडेंटिटी जो है वो बनाना शुरू कर देता है। ये क्वेश्चन भी आपको कराया गया है। ये किशोर अवस्था जीवन की सबसे कठिन प्रक्रिया जो है वो मानी जाती है, सबसे कठिन काल भी इसको हम कहते हैं, बसंत एज भी, बसंत आयु के नाम से भी इसको जो है वो जाना जाता है। इसमें बच्चा खुद को पहचानता है, खुद से भ्रमित भी कई बार होता है, लेकिन खुद को क्या कर लेता है, पहचान लेता है, ठीक है, प्रॉब्लम्स का सामना करता है और खुद की जो है वो एक पहचान बना लेता है। तो ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की कौन सी अवस्था को तनाव और तूफान की अवस्था कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। ये आपका एचपी टेट 2019 का क्वेश्चन है, उसके साथ साथ ये क्वेश्चन आपका एचपी टेट 2013 में भी पूछा गया था, छत्तीसगढ़ टेट 2016 में, सी टेट 2019 में, हरियाणा टेट 2015 में, बिहार टेट 2013 में, उसके साथ साथ आपका असम टेट 2019 में, यूपी टेट 2013 में, उसके साथ साथ ही आपका हिमाचल टेट 2019 में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये चीज जो है वो आपको ध्यान में रखनी है। क्वेश्चन है आपके लिए कि विकास की कौन सी अवस्था को तनाव एवं तूफान की अवस्था कहा जाता है? ठीक है, एचपी टेट 2019 का आपके लिए क्वेश्चन है। ठीक है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोर अवस्था या फिर प्रौढ़ अवस्था, ये आपको बताना है। तो ये मैंने आपको क्वेश्चन कराया भी था। ठीक है, तनाव एवं तूफान की अवस्था जो बसंत एज है, ठीक है, उसी को हम कहते हैं तो किशोर अवस्था, ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। और ये जो तनाव और तूफान का काल है ये कहा किसने था? ये जो stage of stress and storm है ये कॉन्सेप्ट कहा था स्टेनली हॉल ने। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे, स्टेनली हॉल के द्वारा जो है वो कहा गया था। एक साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने इस कॉन्सेप्ट का यूज किया था कि बच्चा इस एज में जो है वो कई ज़्यादा कठिनाइयों को महसूस करता है, तनाव का सामना करता है, इसलिए किशोर अवस्था जो है वो तनाव और तूफान की अवस्था कही जाती है। Option C is the right answer. Next question है, अंतरा अंतरास्रावित ग्रंथियों को और क्या कहा जाता है? ठीक है, ये आपका एक तरीके का साइंस का क्वेश्चन है जो कि आपके डिफरेंट ग्लैंड से रिलेटेड है और ये आपका साइकोलॉजी में भी पूछा जाता है, जिस तरीके से फिजिकल डेवलपमेंट होती है बच्चे की तो उस उसमें ये जो है वो पूछा जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका एचपी टेट 2016 में पूछा गया था। इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर सी, नलिका विहीन ग्रंथियां जो है वो ट्यूबलेस ग्लैंड हम इसको कहते हैं, अंतःस्रावित ग्रंथियों को। ये जो है वो डिफरेंट टाइप के हार्मोन्स को रिलीज करती हैं। ठीक है, उसे ही हम नलिका विहीन ग्रंथि, ट्यूबलेस ग्लैंड या फिर एंडोक्राइन ग्लैंड के नाम से हम जानते हैं। ठीक है, डिफरेंट तरीके के हार्मोन्स को क्या करती हैं, ये छोड़ती हैं। इसमें से कुछ मुख्य मैं आपको एंडोक्राइन ग्लैंड का एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूं, जैसे कि पीनियल ग्लैंड है और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आपकी पीयूष। ठीक है, पीयूष ग्रंथि जो है वो भी आपकी क्या है, अंतःस्रावित ग्रंथियों में जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होम्योस्टेसिस शब्द का प्रयोग किया गया था। ठीक है, किसके द्वारा किया गया था? देख सकते हैं कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया, वो भी एचपी टेट के ही एग्जाम है, 2019, 2016 और जून 2019। आप समझ सकते हैं 2019 में जो दो आपके एग्जाम होते हैं, एक आपका मिड में होता है, एक आपका स्टार्टिंग में होता है, दोनों बार एक साल में दो आपके एग्जाम होते हैं टेट के, दोनों बार 2019 में आपका सेम क्वेश्चन ये आपसे पूछा गया था। होम्योस्टेसिस शब्द का प्रयोग किसने किया था, ये क्वेश्चन आपके लिए पूछा गया है। तो इस शब्द का उपयोग किया था कैनन के द्वारा, कैनन के द्वारा। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 1926 में, 1926 में ब्रेडफोर्ड कैनन के द्वारा इसका उपयोग किया गया था। इसका आप नाम जो है वो लिख सकते हैं ब्रेडफोर्ड।
ब्रेडफोर्ड इसका नाम था, ब्रेडफोर्ड कैनन के द्वारा सबसे पहले जो है वो इसका उपयोग किया गया था। होम्योस्टेटिस जो है वो एक ऐसी सिचुएशंस होती है जहां पे आंतरिक वातावरण को, ठीक है, एक प्रॉपर ढंग से बनाए रखने के लिए अपने आसपास की जो नीड्स हैं उनको पूरा किया जाता है। ठीक है, अगर हमें अपने आसपास की अगर वातावरण को अपने अकॉर्डिंग स्टेबल करना है तो हमें अपनी नीड को उसके अकॉर्डिंग जो है वो स्टेबल करना पड़ेगा, उसी को कहा जाता है होम्योस्टेटिस। इसका यूज जो है वो 1926 में ब्रेडफोर्ड केनन के द्वारा सबसे पहले किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आज की इस क्लास का। ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको बता दिया। मास्टर ग्रंथि के नाम से किसे जाना जाता है? एचपी टेट 2016 में, 2013 में, बिहार टेट 2013 में, उसके बाद बिहार टेट में एक बार फिर से रिपीट हुआ 2017 में, यूपी टेट 2013 में और सी टेट 2015 में। ये क्वेश्चन पांच बार या छह बार आपके डिफरेंट एग्जाम में पूछा गया है। मास्टर ग्रंथि के नाम से किसे जानते हैं? प्यूटरी ग्लैंड को जानते हैं, पीयूष ग्रंथि को जानते हैं। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम के लिए जो है वो एक बार फिर से बन सकता है। ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। ये जो आपकी ग्रंथि है, ये जो मास्टर ग्लैंड है, ये बेसिकली हमारे फिजिकल और हमारा जो व्यवहारिक है उसके एक्शंस को कंट्रोल करने का काम करती है। ठीक है, ये चीज जो है वो आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे। हमारे, अ, मस्तिष्क के आसपास जो है वो ये ग्रंथि जो है वो होती है और इसका जो आकार है वो लगभग एक मटर का दाना जितना होता है उतना इसका आकार है और ये हमारे पूरे सिस्टम को क्या करती है, कंट्रोल करती है। और ये एक अंतरास्रावित ग्रंथि है। जैसे यहाँ पे एक हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था, अंतरास्रावित ग्रंथि, उसको ट्यूबलेस ग्लैंड कहा जाता है। तो जो आपकी पीयूष ग्रंथि है वो भी आपकी कौन सी है, अंतरास्रावित ग्रंथि है। उसके साथ पीनियल ग्लैंड जो है वो भी आपकी क्या है, अंतरास्रावित ग्रंथि है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। तो ये हमारे आज की क्लास के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे जुड़ूंगा। तब तक के लिए आप अपने नोट्स बनाइए। जय हिंद, जय हिमाचल।